Hello friends, welcome back to my YouTube channel. आज हम करने वाले हैं guru Gobind Singh पर निबंध। guru Gobind Singh Ji सिख धर्म के दसवें गुरु थे। guru Gobind Singh जयंती उन्हीं के सम्मान में मनाई जाती है। इन्होंने सिख धर्म के लिए बहुत ही महान काम किए। इन्होंने ही आदि श्री ग्रंथ साहिब जी को पूरा किया था। उनका जन्म 22 दिसंबर सोलह सौ सड़सठ को बिहार के पटना शहर में हुआ था। उनके पिता का नाम तेग बहादुर और माता का नाम गुजरी था। उनके बचपन का नाम गोविंद राय था। उनके जन्म के बाद वह पटना में चार वर्ष तक रहे और उनके घर का नाम तख्त साहिब पटना साहिब के नाम से जाना जाता है। वह बचपन से ही तेजस्वी, स्वाभिमानी और शूरवीर थे। घुड़सवारी करना, हथियार चलाना, नकली युद्ध करना, यह सब उन्होंने बचपन में ही सीख लिया था। guru Gobind Singh Ji के पिता गुरु तेग बहादुर सिख धर्म के नौवें गुरु थे। गुरु तेग बहादुर सिंह कश्मीरी पंडितों का धर्म परिवर्तन मुस्लिम धर्म में बनाए जाने के खिलाफ थे। उन्होंने इस पर खुलकर विरोध किया था और खुद भी इस धर्म को अपनाने से मना किया। इस कारण उन्हें हिंदुस्तान के बादशाह औरंगजेब ने चांदनी चौक पर उनका सर कलम करवा दिया। इस घटना के बाद उनके पुत्र guru Gobind Singh Ji को सिख धर्म के दसवें गुरु के रूप में नियुक्त किया गया। इस कारण इन्हें सिख धर्म के दसवें गुरु मानते हैं। उन्होंने अपने पिता, माता और अपने चारों बेटों को एक धार्मिक युद्ध में खो दिया, जिसे मुगल सम्राट द्वारा छेड़ा गया था। औरंगजेब हिंदुओं के इस्लामीकरण को देखने के लिए उत्सुक था।
बैठ के।
guru Gobind Singh ने मुगलों से चौदह बार युद्ध किया था।
उन्हीं guru Gobind Singh ने मुगलों से चौदह बार युद्ध किया था। उन्हीं में से एक चमकौर युद्ध था। इसमें दस लाख सैनिकों ने तैतालीस सिखों की घेराबंदी कर दी थी। guru Gobind Singh ने सिखों के पवित्र पुस्तक गुरु ग्रंथ साहिब को पूरा किया और उन्हें गुरु रूप में सुशोभित किया। guru Gobind Singh की मृत्यु 7 अक्टूबर 1708 को महाराष्ट्र के नांदेड़ में हुई। guru Gobind Singh जहां विश्व की बलिदानी परंपरा के अद्वितीय थे, वहीं वे स्वयं एक महान लेखक, मौलिक चिंतन का तथा संस्कृत सहित कई भाषाओं के ज्ञाता भी थे। तो यहाँ हमारी वीडियो ख़त्म होती है। आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करना ना भूलें। Thank you.